Friends World TV पे आप सब का स्वागत और भगवान से यही दुआ करते हैं कि आपका आज का दिन बहुत ही मंगल निकले और आए जानते हैं सबसे पहले वेदर रिपोर्ट और उसके बाद आज का हॉरोस्कोप अबसकार दोस्तों मैं हूँ एस्टर परवन स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में जिसमें हम बात करते हैं आपकी राशियू की कैसा रहेगा आज का दिन आपके लिए करेंगे चर्चा इसके उपर पहले शुबात करेंगे आज के पंचान से आज 7 जनुरी 2021 और दिन आज पीरवार कर रहेगा किशन पक्ष की आज अस्टमीतिति रहेगी और नक्षघत्र वो है जो चितरा नक्षघत्र रहेगा गोचर चंद्रमा आज करेंगे कन्या राशी में राहु काल का समय जो रहेगा तो पहले के दो बच कर 48 मिनट से लेकर शाम के चार बच कर 35 मिन त रम्भी यात्राइं की जा सकती हैं जो आपके लिए काफी लाप्रद भी रहेंगी। वसे एक बात का थोड़ा से जुरू दान रखें। पानी और दूर का दान आज नहीं करना है। नहीं तो कहीं नहीं चिंटाएं। परशानिया आपकी जो हैं वो बढ़ सकती है। कि अध्यात्म की तरफ अगर बात करूंते है उड्यात्मर का अध्यात्म के लिए समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा जो लोगत अध्यात्म की तरफ गणते हैं नहीं के लिए ये पहुत ही शुरहों आगे बात करते हैं टॉर्स यानिकी व्रिश राशी वालों के लिए गर बात करूं तो चंदरवा की स्थिती जो है वो पंचम भाम में अच्छी बनी हुई है और संतान पक से कहीं नहीं लाब होता हुआ दिखाई दे रहा है कोई अगर उन्होंने एक्जाम दिया हुआ तो उ तो आपको का भी कारें करात कर impacto कर राशी कारें तो आपको काफी चाहलता मिलेगी और माता कर्सिर आपके ने तक कारें दॉन सकते हैं गीया वात कर्षी समातिया जो है वो आज अच्छे नहीं दिखाई दे रहे हैं सुड़े शुक्र की स्थिती भी बहुत जादा अच्छी नहीं है पत्मी के स्वास्ते के लिए को भी काफी चिंता बनी रहेगी कामकाज की स्थिती अच्छी रहेगी जॉब में प्रमोशन होने के यूग बनते दिखाई लाब की स्थिती भी कहीं नहीं से अच्छी नहीं रहेगी बस मेहनत और इसी दूर से जादा हो सकती है आगे बात करते हैं लियो यानि कि सिंग राशी की सिंग राशी वालों के लिए बात करूं को चंद्रमा की पोजिशन जो है वो जो दुत्ते वाम में आपके गोचर कर अब आखे हैं इसलिक दोदो, चुरूर से खर्चें पे भी कि धूर्द को प्रकाई हो सकता है कोई को बीमारी हो सकती है थोड़ से जो दूर्द कर दो देहां कर दो रखेंए जो हम बातित्तिकित्य हो बदो यह लिए कि वाम में दूर्टन की तरफ निशा पना रिए को ब क्राइब आध्यश कर चैसे कंशकें हुआगा पंचंक कहाई ने रहें, बच्छों विदेश बिजने आपके लिए आखि लाप दायक रहेंगा. मंगल की स्थिती एस्टमबाब में थोड़ी शी पेट को दिक्कत दिद्रूर करती है तो पेट का अपना ध्यान लगे आगे बात करते हैं लिब्रा यानि कि तुला राशी की तुला राशी वालत को लेकर बात करूं तो आज भूमी वहान के लिए समय बहुत अच्छा है अग दूला पर वहान कि उत्राशी को लगे आगे बात करते हैं राशी के वरिष्चिक राशी वालों को लिगर बात करें तो चंदर्मा खेंडें को कहिने लाब होता हुए भागे के द्वारा आज आपको कही लाब होता हुआ भी दिखाई दे रहा है कोई अपको पुराना काम डिखाई दे रहा है कोई बहुत जो आपने इसके सोचा नहीं होगा भी आज आज आपके कारे बने जरूर बने बनेंगे और कही नहीं सरकारी शेतर से भी लाब होता हूँ पालाई की चुछी थी तो यहां अगे बात कटाए हैं अगे हैं सेटेजिशिस धनु राशी के दनु काज किस्टि को भी ये बिगार सकते हैं, वांखसंद के साह अनन बन ऊगी, घुस्सा होगा, सही की भी आपको साथ नहीं दे पाएंगे और कहीं ने कहीं जौब में आपके दिक्ष्क परशानी हो सकती है। आगे बात करते हैं केप्री कोंग यानिकी मकाराशी की मकाराशी वालों के लिए बात करूं तो तंद्रमा की सिती काफी अच्छी रहेगी पार्णर की तरफ से कहीं ना कहीं लाव होता हुआ दिखाई भी रहा है कुमराशी के लिए बात करों तो सूरे की इस्थिदी इकादश में बहुत शुब रहे गी आपके लिए को पार्नर की तरफ से आपको का लाव होता हुआ है कामकाश की इस्थिदी काफी इस ड्राइगी परिवार में काफी अच्छा रहेगा बस थोड़ी सी छोटी मुटी या जंदर्मा के स्टिती काफी अच्छी है, मंगल भी दिट्वाब में आपको आर्शिक स्टिती के लिए समय बहुत इच्छा रहेगा, जो लोग आगे विपार में लाब कमाना चाहते हैं, और विपार को बढ़ाना चाहते हैं, तो भीकुल बढ़ाया जा सकता है, और कहीं न कह सरकारी नुख्री के विपना बंते लिकाई दीजाई दे रहे हैं कहीं जिसमें इंकम में काफी एक अच्छा उ और आपको मिनाफा भी मुनाफ़ा हो सकता है, यां इंकम हमेशे के लिए लिए 10, clear up, हो दिटित्व धूँ jakको इकितके टारी करते हैं, तो कर सकते हैं, घर भी शुब रहेगा तो हम फिर मिलेंगे आपकी राश्यों को लेकर अब तक के लिए नमस्कार